Hello friends, welcome back to my channel Indian blog and recipe में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और आज मैं आपके साथ तिल के लड्डू की recipe शेयर करने वाली हूँ। मकर संक्रांति आ रही है तो मकर संक्रांति में तिल के लड्डू तो सभी लोग बनाते हैं। तो मैंने सोचा कि मैं आपके साथ इन लड्डू की recipe शेयर कर दूँ और ये लड्डू बहुत ही अच्छे, बहुत ही सॉफ्ट लगते हैं। तो चलिए देखते हैं कैसे बनते हैं ये तिल के लड्डू। और हाँ, आपको अगर मेरी recipe पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और जो न्यू है मेरे चैनल पे वो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो तिल के ये लड्डू बनाने के लिए हम सबसे पहले ले लेते हैं तिल। और ये देखिए मैंने आधा बाउल तिल ले लिया है और इसे हम ड्राई रोस्ट कर लेंगे। और तिल को इतना रोस्ट करना है कि वो फूल जाए और तड़तड़ आवाज़ कर ले, बहुत ज़्यादा नहीं करना है, नहीं तो तिल कड़वे लगेंगे और लड्डू भी कड़वे लगने लगेंगे। तो देखिए अब हमारे तिल भून गए हैं, हम इन्हें ठंडा करने के लिए छोड़ देंगे और ये तिल ठंडा हो चुका है, मीन्स ये तिल सारे तिल ठंडे हो चुके हैं। और ये देखिए जितना मैंने तिल लिया था उतना ही गुड़ लिया है और थोड़े से मूंगफली के दाने लिए हैं जिन जिनका छिलका उतार लिया है। और अब ये मिक्सी का जार ले लिया है, इसमें ये सारे ठंडे किए हुए तिल डाल देंगे। तो ये डाल दिया मैंने तिल और ये मूंगफली के जो दाने रोस्ट किए हुए हैं और छिलके उतरे हुए ये भी डाल दिया और इन्हें पीस लेंगे अब। तो यहाँ पे देखिए हमने मूंगफली के दाने और तिल को पीस लिया है। आप चाहे तो मूंगफली के दाने ज़्यादा भी डाल सकते हैं, तिल और मूंगफली के दाने हाफ हाफ डाल सकते हैं, बट मैं थोड़े से ही डालती हूँ। तो तिल को कुछ इस तरीके से पीस लिया है और अब ये जो गुड़ है जिसे हमने बारीक पीसेस में करके रखा है इसे भी इसमें डाल देंगे। और ध्यान रखिए गुड़ को एकदम ऐसा बारीक पीसेस में ही करके रखिएगा। अब इन्हें भी पीस लेते हैं गुड़ और तिल को, इसे मिक्स कर देते हैं थोड़ा सा, फिर पीसते हैं। और बंद चालू बंद चालू करते हुए थोड़ा पीसिएगा इसे। तो ये मैंने मिक्सी के पॉट का ढक्कन कर दिया बंद और इसे हम पीस लेंगे। तो देखिए ये पिस गया है, इसे मिक्स कर देते हैं अच्छे से। और एक बाउल में ये पूरा मटेरियल निकाल लेंगे कुछ इस तरीके से। और ये ब्राउन वाले तिल है फ्रेंड्स, तो ये तिल बहुत ही अच्छे होते हैं, टेस्टी होते हैं और लड्डू बांधने के टाइम में ये जो है तेल छोड़ने लगेंगे हाथ में। तो देखिए इस मटेरियल को हम अच्छे से ऐसे मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो इसमें इलायची पाउडर भी ऐड कर सकते हैं, बट मैंने नहीं किया है, मुझे ये ऐसे ही अच्छे लगते हैं, तिल का फ्लेवर बहुत अच्छा लगता है। तो चलिए अब हम लड्डू बना लेते हैं इस सारे मटेरियल के। आप अपने मन चाहे साइज़ में लड्डू बना सकते हैं, बड़े छोटे जैसे चाहें। तो मैं थोड़े छोटे छोटे ही लड्डू बनाऊंगी।
ये देखिए बहुत ही आसानी से बन रहे हैं और किसी चाशनी की ज़रूरत नहीं है और कुछ भी नहीं। और ये बहुत ही पौष्टिक होते हैं क्योंकि तिल, गुड़ और मूंगफली है इसमें। मैं हाथ से इन्हें ऐसा गोल गोल शेप दे देती हूँ और ये बहुत ही आसानी से हो रहे हैं। देखिए ऐसे करके हम सारे लड्डू बना लेंगे। तो ये ब्राउन तिल जो है ना, इनमें बहुत ऑयल होता है और देखिए मेरे हाथ में ऑयल आ रहा है, मैं लड्डू बना रही हूँ तो कुछ घी लगाने की ज़रूरत नहीं है, कुछ भी ज़रूरत। तो इस तरह से हमारे सारे लड्डू बनके तैयार है और देखिए कितने टेस्टी है ना। Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।